खद्रो की खिलाडी के सीजन 14 का शूट पूरी तरह से खतम हो गया है और सभी खिलाडी भी इंडिया के लिए रवाना हो गए है पर शूट के अंत में क्या रही इस साल के कंटेस्टेंट्स की रैंकिंग, कौन निकला सबसे पहले और किसनी अपनी जर्नी से सब को चुका दिय एगाइज, इस में मानिका यार गॉसिप गल और बात करते हैं इस साल के खत्रो के खिलाडी की फाइनल रैंकिंग की लेकिन आगे बढ़ने से पहले ऐसे ही गॉसिप और अपडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दें शो की शुरुआत होगी टोटल 14 कंटेस्टेंट से जिसमें हमें हर उम्र के कंटेस्टेंट देखने को मिलेंगे और हर फिल्ड के भी शो में सबसे पहले ऐलिमिनेट होंगी रूही चतुरवेदी और अपनी बदकिस्मिती और बैट परफॉर्मेंस की वज़े से वो इस साल खत्रों के खिलाडी में अपनी चाप नहीं चोड़ पाई इसके बाद जो एलिमिनेट होगा उसकी किसी ने उम्मीद नहीं की थी मैं बात कर रही हो रोहे त्रॉय की और वो भी शो की काफी शुरू में ही शो से निकल जाएंगे इसके बाद खबरों के मुताबिक शो से एल जली आनंद और इनकी एलिमिनेशन से भी सबको बहुत दुख होगा क्योंकि इनकी सबसे बनती चो इतनी थी इस साल 10 नंबर पर शो से बाहर होंगी अंजुम फकी पर इनको भी अच्छी परफॉर्मेंस की हिस्ट्री के चलते एक और मौका दिया जाएगा कंपीट करने का पर वो फिर से जलती शो से बाहर हो जाएंगी और फिनाले में अपनी जगा नहीं बना पाएंगी नाइन्थ नंबर पर शो से एलिमिनेट होंगी बॉलिवुड एक्टरस डेजी शाह एट्थ पोजिशन पर शो से बाहर होने वाले हैं इस साल के छुपा रुस्तम शिजान शिजान ने इस साल अपनी परफार्मेंस तो बैस दी ही है पस साथ ही उन्होंने बाकी खिलाडियों के साथ जो दोसी की है उसको बिस अपने बहुत पसंद किया और लोग बेसबरी से उनको फिर से छूटे परदे पर देखने के लिए सूपर एक्साइटेड है सेवन नमबर पर सुन्दूस हुई शो से बाहर और उनका शो से बाहर होने के पीछे कोई ट्रेजडी है इसके बारे में डिटेल में हमें जल्द ही शो में पता चल ही जाएगा सिक्स नमबर पर एलिमिनेशन होगा इस साल की एंटर्टेनर क्वीन अर्चना गौतम का पर ये फिर भी फिनाले के टास तक हमें जर्णी में अपने दोस्तों को सपोर्ट करती भी जरूर नजर आएंगी टॉप फाइफ में फिफ्ट रैंग पर रहे लड़कियों की धड़कन अरजी तनेजा और इनका भी इतने आगी तक आना को सर्प्राइज नहीं है पर अगर वो पहले ही निकल जाते तो वो सर्प्राइज जरूर होता फोर्थ पर है फेमस रैपर डीनो जेम्स इनको परस्नली इतने लोग नहीं जानते पर खत्रों के खिलाडी में उनको देखने के बाद इनका फैन बेस जरूर डबल होने के चांसेज हैं इस साल टॉप तीन में अपनी जगा बनाई है पंजाबी सिंगर रशमीत कॉर्ण ने और इनके इतने आगे तक आने की किसी को उमीद नहीं थी पर अपनी धमाकेदार परफॉर्मेंस से वो फिनाले में हमें सब के साथ कंपीट करती भी नजर आएंगी सेकिंड रैंग पर इस साल हो सकते हैं मराटी मानो शिफ ठाकरे शिफ के फैंस ने तो शिफ को उसी दिन विनर मान लिया था जिस दिन उनका नाम खद्रो के खिलाडी के लिए फाइनल हुआ था पर असल में वो जीते हैं कि नहीं वो तो वो खुद भी नहीं जानते इस साल के विनर हो सकती है एश्वरिया शर्मा पर अभी भी शिफ और एश्वरिया में 50-50 है और दोनों में से कोई भी जीत सकता है आपके अकॉर्डिंग कौन होगा इस साल का विनर मुझे कमेंट करके जरूर बताए और ऐसी ही शोज की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चल्दी मिलोंगी अगली इंट्रेस्टिंग गॉसिप के साथ अपता के लिए बाई गाइस टेक केर